ओम ज्यान्ति मिरांधस्य ज्यानान जनशलाकया जक्षु उन्मेलि तम्येना तस्मै श्री गुरु वेनमहा नमा ओम विष्णु पादाय क्रिष्ण प्रिष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिन इती नामिने नमस्ते सारस्वते देवे कौरेवानी प्रचारिने निर्विशेश शुन्यवादी पाश्यात्य देश्यतारिने जै श्री क्रिष्ण चैतन्य प्रभू नित्यानन्द श्री अद्वेत गदाधर श्री वासादी कौर भक्ति व्रिंद हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिष्ण आप सभी का स्वागत है श्रील प्रभुपाद लेलामरेत के इन सत्रों में जहां श्री सत्सरुपदास गोस्वामी जे द्वारा लिखित पुस्तर शिलर परभुपाद लेलामरित के माध्यम से हम शिलर परभुपाद के जीवन चरित्र की उनकी अध्यात्म की सनातन धर्म के प्रचार प्रसार की कृष्ण भावनामरित के इस आंदोलन को विश्ववयापी बनाने के प्रयास की यात्रा को हम सुनकर पढ़कर मनन करते हुए ग्राहे बिंदुओं को अपने जीवन में आच्रन में ला सके इसके लिए इन सत्रों का आयोजन किरने का ये बिनम्र प्रयास किया गया है अभी तक हम श्रील प्रभपाद लिलामृत के नौ अध्यायों का नौ प्रकरण का हम लोग पठन कर चुके हैं श्रमन कर चुके हैं और प्रकरण 10 जिसका नाम था आविशक्ता की यह महत्वपुर्ण घडी पिछले सत्र में हमने इसका एक भाग देखा और आज हम इसके दूसरे भाग को देखेंगे तो आज सत्र 24 में प्रकरण 10 आविशक आविशक्ता की यह महत्वपुर्ण घडी इसमें हम पिछले सत्र की संक्षिप्त पुनरावरती करते हुए आगे श्रीले सत्रुपदास गोस्वामी जी द्वारा लिखी गई यह पुस्तक के पंक्ती दर पंक्ती घटना क्रम को समझने का प्रयास करेंगे तो संक्षिप्त में जो आविशक्ता की यह महत्वपुर्ण घडी थी यह श्रीले प्रभुपाद के अमेरिका जाने से बिलकुल पहले के कुछ वर्षों की घटनाओं की एक जलकी हमें यहां पर प्रस्तोत करा रही है क्या केशी घट पर रहने वाले श्रीले प्रभुपाद को राधा दाम लिया कि लगबग 500 रुपे की आविशक्ता रहेगी इसकी मरमत कराकर इसमें वास करने के लिए लेकिन क्योंकि राधा दामदर मंदिर में 2000 से अधिक मूल प्रतलिपिया थी हमारे पूरुवर्थी आचारियों कि श्रीले प्रभुपाद ने वो जगह अपने लिए कार से धनाता रहेगा वो इसकी मरमत कराकर फिर यहां निवास करते हुए उनके लिए श्रीमत बागवत और अन्य ग्रंतों की रचना करना अपने गुरु के आदेशों का पालन करने के लिए ये जो रूप को स्वामे जी का निवास स्थान रहा है इस स्थान को इस स्थान उपलब्दें उनका प्रयोग करना ही रहेगा और इसले शिले प्रहुपाद पुना दिल्ली आते जाने का जो उनका क्रम था जो बहुत ही कष्ट में था उसमें विचार करने लगे कि कोई ऐसा स्थान मिल जाता जहां पर वो अपना प्रकाशन, संपाधन और लेखन सुचा वारो रूप से चलाते रह सकें तो जैसा आप चितर में देख सकते हैं ये बैक टू गॉड हेड मैगजीन ने शिले प्रहुपाद की उन्हें स्थानों को पुनह देखने का प्रयास किया तो उन्हें दिल्ली में जो छिपी वारा इलाका है वहां पर एक पतली गली में आपको नीची की तरफ आपको दिख रहा है यह वो स्थान है जहां अब निर्मान करके शिलेप्रभभपाद का उपर यह पोस्टर लगा हुआ है तो यह चिपी वारा राधाकृष्ण मंदर के वह उपरी वाला मंझल है यह राधाप्रेस है जहांपर श्रीप्रभपाद की प्रकाशन हुआ था ये कृट पहनते थे टोपी लगाते थे नहरू टोपी जो विश्व प्रसित दो चुकी थी उस समय और अव एतनिक रूप से श्विल्य प्रहुपात की मैगजीन में किस प्रकाशन में वो अपनी तरफ से जो भी वो सहयोग कर सकते थे स्वैक्षिक रूप से वो सहयोग प्रदान करते थे तो ये क्योंकि ये अध्याये दिली में जिनिवास करते हुए श्विल प्रहुपाद ने किस प्रकार से अध्यात्मी कांदोलन को गती प्रदान की उसके बारे में हैं तो सत्र को आगे बढ़ाते हुए हम उसको अब पुस्तक लिखी क्योंकि नोबल पुरसकार विजेताओं का अभौतिक जगत का जो सिधान्त उन्हों प्रतिपादित किया था उस पर वो नोबल पुरसकार उन्हें प्राप्त हुआ तो तश्रील प्रभुपात को विचार आया कि अभौतिक जगत वास्तों में शाश्वत गौड़ेड मैगजीन के क्रेता थे उन्हें बहुत पसंद आई और जब सबने शापने से मना कर दिया था क्योंकि धनका अभाव था तो उन्होंने दो भाग में 15,000 शब्दों वाली 38 पेज की इस पत्रिका को उन्होंने अपनी बैक टू गौड़ेड मैगजीन के ही दो अ अध्यात्मिक जो उन्नत मानसिक्ता था जो विकास था वो अब गती पकड़ रहा था और इस गती पकड़ने के प्रयास में सत्सरूफदास गोस्वामी जी लिखते हैं परम भगवान श्री कृष्ण जो सबके हृदे में वास करने वाले परमात्मा और सचे भकतों के कल्यान करता भी हैं अपने उन भकतों के मन से भौतिक भोग विलास की वासना दूर कर देते हैं जिनोंने उनके संदेशों को सुनने की इक्षा विक्सित कर ली है जो समुचित रूप से कहने और सुनने में स्वयम नैतिकता से भरे हैं तो ये समवाद इसलिए आता है क्योंकि श्रीलप्रभपाद के अंदर उन्होंने चो एक आखलन किया था कि अगर भागवतम अब लिखना शुरू कर देते हैं उनको प्रेणा अंदर से प्राप्त हुई थी तो ये श्रीमत भागवतम के 18,000 श्लोग तो उनको लगता था कि अगले 5-7 वर्ष लग जाएंगे उनको इसको पूरा करने के लिए उन्होंने ये पूरा उपकरम ये पूरी गढ़ना की थी सभी प्रकार के अन्यकारेओं को लगभग छोड़ दिया था और वो सोचते थे कि जब मैं पश्रिम जगत में जाओंगा तो जहां पर आध्यात्मिक साहित्ते का नितांत अभाव है कभी कभी उन्हे लगता कि क्या वो लोग संदेश को समझ पाएंगे क्योंकि मांस भख्षी और मुलेक्ष हैं billet क्योंकि वो क्योंकि उनके वो जब प्रहिश्व प्रहां करने करने लगजाएगा तो इस प्रकार के आ variety अविच्व पर तो आलज तो ऑफ उय जब इस stands चैज .... ये जो अंधेया ने पापकर्म है जीवन से बचने के लिए जब चार निशेदों को सुना था उनके गुरु मारास से तो उन्होंने असंभव कहते हुए तिरसकारात्मक हसी हसी थी और इशले श्रीले प्रोपात कहते हैं जो हमने अभी पैराग्राफ पढ़ा कि केवल जिसने इक्षा मात्र विक्सित कर लिए श्रीमत भागवत पढ़ने के लिए वो वास्तों में भगवान उसके हृदे में निवास करते हुए उसके मन से भौतिक भोग विलास की वास्तना को दूर कर देते हैं तो आगे पढ़ते हैं यद्यभी भक्ति वेदांत स्वामी की ख्याती अंग्रेजी में प्रचार करने वाले के रूप में भागवत के आरंब के अध्यायों में उन्होंने यह बात कह भी थी जो साहित्य असीम अनंत भगवान के नाम यश रूपों और लीलाओं के दिव्वे वैभवों के वर्णन से भरा है वह दिव्वे शब्दावली की एक अलग ही स्रिष्टी है जिसका उद्देश संसार की दिख भ्रमित सभ्वेता के कलुषपूर्ण जीवन में क्रांती घड़त करना है ऐसे दिव्वे साहित्य को चाहे उसकी रचना अवेवस्थित रूप से हुई हो पवित्र आत्मा वाले मनुशे जो संपूर्ण रूप से सत्यनिष्ठ हैं सुनते हैं पढ़ते हैं और स्वि साहित्य को प्रस्तुत करने का हमारा सच्चा प्रयत्न बहुत सी कठिनाईयों से भरा है विशे वस्थू को समुचित भाषा में विशेश कर एक विदेशी भाषा में प्रस्तुत करने में हम अवश्य असमर्थ सिद्ध होंगे और विशे वस्थू को सही रूप में प्रस् जाएगा और समाज के नेता उसे स्वीकार करेंगे क्योंकि वह सर्व शक्तिमान भगवान के यशगान का सच्चा प्रयत्न है जिसकी इस समय इतनी घोर आवशक्ता है जब घर में आग लगी हो तो घर के निवासी पडोसियों से सहायता मांगने जाते हैं चाहे वे पडोसी ब संसार की वर्तमान इस्थिती के पूर्णतया दूशित वातावरण में श्रीमत भागवतम के दिव संदेश के प्रसारण के लिए ऐसी ही सहयोग भावना अपेक्षित है कुछ भी हो श्रीमत भागवत आध्यात्मिक मुल्यों का प्राविदिक विज्ञान है और इसलिए हमारा संबंद विशेश रूप से उसकी प्राविदी से है नकी भाषा से तो श्रीले प्रावपाद इस परिष्ट करते हैं कि हाला कि वो अंग्रेजी भाषा के प्रचारक के रूप में विख्यात है पर निश्यत रूप से भाषा की जो मौलिक ज्यान वाले लोग है वो उसमें कुछ न कुछ जो अशुद्धता है उसको पहचान जाएंगे पर श इस उधारन की तुलना कर रहे हैं भौतिक जगत से कि जब भौतिक जगत में इतना दूशन युक्त पाप युक्त वातावरण आचरन हो चुका है लोगों का तो यदि किसी के पास समाधान की विधी है तो उसकी भाषा यदि तनिक अशुद्ध भी है तो भी उसके जो दि साहित्ते की प्रविधी को संसार के लोग समझ ले तो हमें सफलता मिल जाएगी सच मुझ कलियूग आपात स्थिती थी घर में आग लगी थी जो सच्चे लोग थे और समय की आवशकता को समझते थे उनके लिए श्रीमत भागवत स्वागत योग्य ग्रंत था ये दिपि उ का आधारभूत गुण था वे अपनी स्वयम की अनुभूतियों को जोड रहे थे लेकिन पूर्व गामी आध्यात्मी गुर्वों से आगे निकलने की भावना से नहीं नितांत परंपरा की अनुसार विशेवस्तू को प्रस्तुत करने की जो सर्व महत्तुपूर्ण बात थी उसमें भक्तिवेदान्त स्वामी को कोई भी कठिनाई त्रुटिपूर्ण अपूर्ण भाशिक प्रविधियों के कारण नहीं हुई अर्थात भाशा की अगर तनिक अपूर्णता थी तो श्रीले प्रभुपात ने जो मौलिक गुरु शिष्य परंपरा से प्राप्त ज्ञान है उसके साथ कोई समझोता नहीं किया उस ज्ञान को प्रस्तुत करने में श्रीले सत्रुफदास गोस्वामी आगे लिखते हैं वे जानते थे कि परंपरा के बिना भागवत के तात्पर्यों का कोई मुल्ले नहीं होगा देस्क के सामने बैठे वे दिन राट टाइप करने में लगे रहते और छट से लटकते तार में बंधे छोटे लैंप को जरुवत के अनुसार घुमा फिरा लेते वे एक पतली चटाई पर बैठते थे और उनकी पीट पिरामिड की ओर होती थी जो उस साज सज्जा हीन कमरे में सीधा खड़ा था पन्ने पर पन्ने इखटे होते जाते थे और पत्थरों से दबा कर वे उन्हें अपनी जंगा पर रखते जाते भोजन और निद्रा ये दिपी दोनों आवशक थे उनके लिए आकस्मिक थी उन्हें पूरा विश्वास हो गया था कि उनका श्रीमत भागवद दिख भ्रमिज सभ्वेता में क्रांती उत्पन्न कर देगा इस प्रकार वे अत्यंत सावधानी और ध्यान से हर शब्द कानुवाद करते और तातपरे लिखते किन्तु कारे जितनी शिग्रिता से हो सके पूरा होना था सन 1961 इश्वी की फरवरी में श्रील्भक्ति सिधान्त सरस्वती की जन्म जैन्ती व्यास पूजा के दिन भक्ति व्यदान्त स्वामी फिर विरंदावन लोटे शिल्ला भक्ति सिधान्त के कुछ सिष्य उनके सम्मान में उस दिन एकत्रित हुए थे उन्होंने उनके चित्र को पुष परपित किये थे और मंदिर में सामुदाई कीरतन किया था लेकिन भक्ति वेदानत स्वामी का विचार था कि उन्हें उससे भी अधिक कुछ और करना चाहिए था उन्हें विश्व व्यापी प्रचार अंदुलिन की योजनाय बनानी और उनको कार्यानवित करना चाहिए जैसे कि भक्ति सिद्धान सरसुती की एक्षा थी उसके स्थान पर वे स्वतंत्र व्यक्तियों की भाती खटे हुए थे उन्हें हर एक का अपना चोटा-मोटा विचार था, हर एक अलग केंदर में रहता था या अपना अलग केंदर चला रहा था किसी के पास विश्व व्यापी कारिक्रम न था, यहां तक की अखिल देश व्यापी कारिक्रम भी न था अपना जीवन यापन करने के अतरिक्त उनमें से अधिकतर के पास ना कोई योजनाय थी और ना ही दूर दृष्टी भक्ति विदान्त स्वामी चाहते थे कि उनकी आंदोलन का संचालन करने के लिए कोई शाशी मंडल हो किन्तु शाशी मंडल जैसी कोई चीज नहीं थी और यहां तक की आंदोलन जैसी कोई चीज भी नहीं थी जिन लोगों में पहले घोर संघर्ष हुए थे अब उनमें बात्चीज शुरू हो गई थी उन्हें डर था कि अचानक संस्थागत प्रयत्नों की बात होने पर ऐसा नहों कि उनके बीच के पुराने विद्वेश फिर जाग उठे अभी इतना तो था कि कम से कम वेक स्थान पर एकत्रेत हो गए थे और अपने आध्यात्मी गुरू को एक साथ श्रद्धा सम्मान अरपन कर रहे थे तो यदि हमें इस्मरण हो तो 1937 से ही मठ में आग लग चुकी थी श्रील भक्ति सिद्धान सरस्वती जी के शरीर रूप से लीलाति रुधान करने के पश्चात दो गुट बन चुके थे दोनों गुट अपने आपको सरवे सरवा बताते थे संपत्तियों का स्वामित रुधारन करने की बात करते थे लेकिन श्रील भक्ति सिद्धान सरस्व रहें कि 25 से 28 वर्ष बाद 1961 की बात की जा रही है 1937 से लेके 61 तो ये करीब करीब 20-30 वर्षों के पश्चात अब कम से कम वार्ताएं तो आरंब होने लगी थी इसलिए कोई भी किसी स्थाई शाशी सत्ता की बात नहीं करता था कि ये पुना किसी प्रकार से फिर से ब्रहमित न अन्यासी थे ये देपी लेखक और संपादक की रूप में वे मानने थे लेकिन उनका कोई मंदर या कोई अन्याई नहीं था और तब भी वे जानते थे कि वे भक्ति सिधान सलस्वती के अनुगमन का प्रैत्न कर रहे थे माया की विशाल शक्तियों के विरुद उन्होंने अपने को असहाय और अकेला पाया उनके गुरु भाई माया की इन शक्तियों के विरुद एक संयुक्त सेना जैसे नहीं थे वरन वे विरक्त मठवासियों जैसे थे जो धार्मिक सिध्धान्तों और कर्मकांडों में लगे हुए धीरे-धीरे बुढ़े हो रहे थे और जीवन शक्ती से हीन हो रहे थे एक जगह इखटे होकर वे अपने आध्यात्मी गुरू की आराधना कैसे कर सकते थे जब तक वे शोगपूर्ण मन से अपनी असफलता को अंगीकार ना करें और कभी नहीं इसे अच्छा देर सही सही के भाव से अपनी भूलों को सुधारने के लिए तैयार ना हो जाए यह नियम था कि व्यास पूजा के दिन हर शिष्य अपने आध्यात में गुरू का महत्तो दर्शाने वाली एक प्रशस्ति लिखे और गुरू भाईयों की सभा में उसे सुनाए बक्ति वेदान्थ स्वामी ने भी एक प्रशस्ति लिखी जो प्रशंशा की अपेक्षा विसपोट से अधिक भरी थी अपने गुरू भाईयों की प्रतिक्रिया जानने के लिए उन्होंने उसे उनके सामने विनमर भाव से प्रस्तुत किया तो ये वास्तों में प्रशंसा से ज्यादा चेतावनी थी, अवसाद था, दुख था, अवसाद नहीं, दुख था, शोब था, कि किस प्रकार एक विश्व गुरू, जो अध्यात्मिक गुरू भक्ति सिधान सरस्वती के प्रयासों का, उनके उदेशें का किस प्रकार से, उन गुरू के संदेश का वाहक होता है, सच्चा पुजारी वही है, कितनी लज्जा की बात है मेरे बंदुों, जिस व्यापारी ढंक से आप शिष्य समुदाय बढ़ाते हैं, क्या उससे आपको घबराट नहीं होती, हमारे गुरू का आदेश था, प्रचार करो, नए शिष्य के आरपार ब्रह्मान को भेद कर एक हो जाओ, और इस कृष्य भावनामृत का प्रचार करो, तभी हमारे आध्यात में गुरू की उप्युक्त सेवा होगी, आज वचंदो, राजनीती, कूटनीती का त्याग करो, यदि भक्ते सिधान सरस्वती के शिष्ये एक जुठ होकर प्रचार कारे में लग जाएं, तो इस बात की पूरी संभावना थी कि वे इस पाप में संसार में आध्यात में क्रांती ले आते, शिला भक्ते सिधान सरस्वती को ऐसी ही आशा थी, और भक्ती वेदान स्वामी ने उस आशा को व्यास पूजा की अपने प्रशस्ती में रवाचित राश्रपती बनेगा और प्रचार फैलेगा चारो और, जब एक कविता पढ़ रहे थे और वयोव्रिद सन्यासियों की उस सभा में उसके सत्ते का उध्गाटन हो रहा था, तो कुछ ने तो उसका समर्थन किया और कुछ कृद्ध हो उठे, लेकिन उस सभा में क कोई नया निर्ने नहीं हुआ, एक साथ बैठ कर कोई नई योजना नहीं बनाई गई, जैसा कि भक्ति व्यदान स्वामी का आग्रा था, स्वामी महराज की कविता को केवल भावात्न कभी व्यक्ति या उनके मत के रूप में ग्रहन किया गया, गुरु भाई इस मत के थे कि इस समय के साथ पुराने घावों को भरने दिया जाए, पुराने मामलों को फिर उठाना, मिशन को पुना उस रूप में संगठित करना, जैसा कि वह श्रील भक्ति शिद्धान सरसुती के समय में था, और उन सभी महात्वा कांग्शा पूर्ण कारिक्रमों को चलाने का प्र प्रयास करें, तो सार रूप में श्रील प्रहुपाद ने, भक्ति वेदान स्वामे प्रहुपाद ने बड़े हिस्पष्ट शब्दों में क्या रिक्तता थी, उस समय के मठ के क्रियान वैन में उस पर प्रकाश डाला पर कोई सहमती नहीं बनी, तो लोगों का कहना था ही कि यदि अभे चरंडे जो अब हमारे भक्ति वेदान्त स्वामी शिल प्रहुपाद बन चुके हैं, यदि वो कुछ करना चाहते हैं, तो वो आगे बढ़ें, तो आगे लिखते हैं सत्तरूबदास को स्वामी जी, विचारों से भरे भक्ति वेदान्त स्वामी केशी घाट लो उन्हें अपने धंग से उसमें आने देना चाहिए। उसका प्रचार करना था। शीलब भक्ति सिधान सरस्वती यही चाहते थे। यदि उनके गुरु भाई मिल जुलकर इसे नहीं कर सकते तो वे उसे अकेले करेंगे। गुष्णा पत्र देखने के साथ भक्ति वेदान स्वामे के वन में टोक्यो जाने का विचार आया था। यदि उनकी मुख्य अभिरुची सदा सयुक्त राज अमेरिका में थी। लेकिन यदि जापान जाने का वसर पहले मिले तो वहां क्यों न जाया जाये। और आमंतरन पत्र भी अंग्रेजी में था। यदि उन्हें आरक्षन मिल जाता है तो अधिवेशन में होटलों में रहने और खाने का खर्च वे देंगे। किन्तु यात्रा का व्य उन्हें स्वयम वहन करना था। भक्ति वेदान्त स्वामी ने International Foundation for Cultural Harmony सांस्कृतिक सामंजस से के लिए अंतराश्टी संस्था के संस्थापकों को लिखा और मानवियता का विकास कैसे करना चाहिए विशेय पर भाशर देने का प्रस्ताव किया। संस्था के प्रधान सचीव श्रीमान तौशी हीरो नकानों ने केशी घाट के पते पर उन्हें उत्तर भेजा। उन्होंने भारत की आध्यात्मिक संस्कृती और भक्ति वेदान्त स्वामी द्वारा प्रस्तावित विशे के संबन्ध में बड़ा संमान प्रकट किया। मंदित लोगों से यह प्रार्थना की गई थी कि उन्हें पारपत्र और प्रवेशपत्र समय से दिये जाएं ताकि वे जापान में दस मई तक पहुंच सकें। तब भक्ति वेदान स्वामी के मन में अधिवेशन के लिए एक विशेश योजना का विचार पैदा हुआ। समय के लिए ढग जाते हैं। इस अधियाय में इस तरह के दर्जनों उधारन हैं। भक्ति वेदान्त स्वामी ने प्रस्ताव किया कि ऐसे 50 उधारनों के चित्र बनाये जाएं, हर चित्र की उनके द्वारा लिखित व्याख्या हो और चित्रों को अधिवेशन में प्रदर् कर दिया और उनका सिर्शक भागवत का प्रकाश दिलाइट ऑफ भागवत रखा। चित्र बनाने वाले कलाकार के लिए हर उपदेश के अनुसार एक चित्र बनाने के लिए वे निर्देश लिखते गए। उन्हें लगा कि उन 50 चित्रों और उनकी व्याख्याओं के प्रस्ताव है. जहां दक आपका यह प्रस्ताव है कि आपके निर्देश अनुसार आपकी व्याख्याओं पर चित्र बनवाए जाएं तो आपकी व्याख्याओं के कुछ नमूने प्राप्त होते ही कलाकारों की नियुक्ति के बारे में हम विचार आरंब कर देंगे. इसलि और बीस हजार शब्दों की पांडुलिपी तयार की पचास पाठ, पचास चित्रों के लिए. चित्रों में वर्शाकाल में व्रंदावन के वनों, खेतों और आस्मानों का चित्रण होना था. पाठों में यत्र तत्र नास्तिक्तावादी सरकारों की, भौतिक्तावादियो की और जूटे धर्मानवियाईयों की आलोचना थी कहीं कहीं उनमें नैतिक सिध्धानतों और भगवत चेतना का वर्णन था और कहीं कहीं भगवान कृष्ण और व्रंदावन में उनके शाश्वत सहचारियों के विशे में उल्लेक था भक्ति विदान स्वामी और जापान में अधिवेशन के संस्थापकों के 20 सभी कारे ठीक चला भक्ति विदान स्वामी की समस्या यात्रा के लिए किराया जुटाने की थी उन्होंने सभी संभव स्त्रोत आजमाए केंद्रिय सरकार के वैग्यानिक अनुसंधान और सांस्कृत एक मामलो के मंत्राले को पत्र लिखते हुए उन्होंने श्रीमान नकानों का प्रमार पत्र सनलगन किया और एक सन्यासी के रूप में अपनी स्थिती स्पष्ट की देर मार्च में उन्हें एक प्रपत्र भरकर लोटाने के लिए प्राप्त हुआ, समय थोड़ा रह गया था 29 मार्च को उन्होंने उपर राश्रुपती डॉक्टर राधा कृष्टनन को जिनसे उनकी कुछ चान पहचान थी और दार्शनिक मद्भेत था एक पत्र लिखा आप जानते हैं कि मैं एक सन्यास्वी हूँ और बैंक से मेरा कुछ लेना देना नहीं है, ना किसी अन्य वित्तिय संस्थान से मेरा कोई रिष्टा है किन्तु जापाने संस्थापकों को मेरा साहित्य पसंद आया है और वे चाहते हैं कि मैं वहाँ पहुँँ उन्होंने तर्क प्रस्तुत किया कि चुकि प्राचीन काल में भारत के महान आचारे अपने ग्यान का प्रसार संसार के कल्यान के लिए करते रहे इसलिए आज की भारत सरकार को भी चाहिए कि उन प्राचारियों के प्रतिनेधियों को आत्मा का संदेश देने के लिए भेजें उन्होंने बंबई में सिंधिया स्टीम नविगेशन कंपनी के वो प्रभंदक को भी लिखा और उन्हें इस्मरन कराया कि 1958 इश्वी में सहीक्त राज अमेरिका की यात्रा के किराये में वे उन्हें 50% छूट देने को तैयार थे जापान के श्रीमान नकानों के आमंतरन के बारे में बताने के बाद भक्ति वेदान स्वामी ने लिखा कि जापान आने जाने का पूरा किराया अमेरिका के आधे किराये से भी कम होगा सभी संभावना उपर एक साथ सोचते हुए उन्होंने एक दूसरे संभाववे अनुदान करता श्रीमान व्रज रतन एस मोहता को लिखा जिनोंने कभी भक्ति विदान्त स्वामी को दक्षिन अमेरिका भेजने की तत्परता दिखाई थी जब वहां के एक भारतिये ने आध् साहित्य के संदेश को प्रस्तुत करने का नया अवसर था और जापान की यात्रा की टिकट भी दक्षिन अमेरिका के टिकट से कम थी जिस दिन उन्होंने श्रीमान मोहता को लिखा उसी दिन उन्होंने वैग्यानिक अनुसंधान मंत्राले को प्रपत्र पूरा करके भेजा इस प्रश्ण के उत्तर में कि वे अनुदान क्यों मांग रहे थे और क्या पहले भी उन्होंने कभी अनुदान मांगा था उन्होंने लिखा इसके पूर मैंने मंत्राले से वित्तिय सहायता कभी नहीं चाही क्योंकि इसकी कोई आविशक्ता नहीं थी एक सर्ण्यासी के प्रबंद करते रहे भागवत प्रकास के पहले 20 सोधारन विचार चित्रन के लिए उन्होंने श्रीमान नकानों को भेज दिये थे उन्होंने लिखा कि जापान कलात्मक कार्यों के लिए प्रसिद्ध है और भारत अपनी आध्यात्मिक संस्कृती के लिए विख्यात है हमें अब एक जूट हो जाना चाहिए उन्होंने सुझाव दिया कि विचारों और चित्रों को पुस्तक के रूप में भी प्रकाशित किया जाए श्रीमान नकानों ने भक्ति वेदान स्वामी को विश्वास दिलाते हुए लिखा कि वे सब हनेड़ा हवाई अड़े पर उनकी प प्रार्थना और की वह यह थी कि वे जापान के तीन नगरों के मेरों से संबंध द्रण बनाने के लिए उन्हें लिखें कि आध्यात्मी का धिवेशन को वे पूरा सहयोग दें भक्ति वेदान्त स्वामी ने यह कारिक किया लिकिन अब अप्रेल आ गया था और धन कहीं से नहीं आया था अंत में डॉक्टर राध्यकृष्णन से व्यक्तिगत रूप में मिलने और उनसे कोरा नकारात्मक उत्तर प्रानी के पश्याद भक्ति वेदान्त स्वामी निराश होकर श्रीमान नकानों की और मुड़े 18 अप्रेल को नोने लिखा आपका दिनांक 9 अप्रेल का पत्र प्राप्त हुआ जो कुछ आपने मेरे प्रती लिखा है उसके लिए मैं आपका आभारी हूँ मैं एक दीन हीन प्रानी हूँ और इस संबंद में जो कुछ सेवा मुझसे हो सकती है उसे करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि मेरे आध्यात्मे गुरू श्री भक्ति सिधान सरस्वदी गोस्वामी महराज का यही आदेश था मेरे स्वागत की जो विवस्था आप कर रहे हैं उसे जानकर मुझे अतियू प्रसनता है लेकिन आपको मेरी यह विनम्र सूचना है कि मेरी यात्रा के किराय का जो लगभग 3500 रुपए है मामला भी तक तैय नहीं हुआ है मैंने सहायता के लिए भारत सरकार को एक आवेदन पत्र भेजा था उसकी प्रतिली भी भी संलगन है मैंने डॉक्टर एस राधा कृष्णन को एक व्यक्तिगत पत्र भी संलगन में लिखा था और जो उत्तर मुझे मिला वह भी हां संलगन कर रहा हूँ ये सब कुछ मेरे लिए उत्साहवर्धक नहीं है इसलिए आज मैं उपराश्रपती जी से स्वैम मिला लेकिन उन्होंने वही कहा जो वे पत्र में लिख चुके थे ये दिपी मैं अभी एकदम निराश नहीं हूँ लेकिन मुझे ये सोच कर चिंता अवश्य है कि यदि सरकार ने सहायता देने से इंकार कर दिया तो मैं क्या करूँगा इसलिए इस संबन में मैं आपका सत्परामर्श चाहता हूँ डॉक्टर एसरादा कृष्णन ने मुझे बताया कि अधिवेशन में समलित होने के लिए आपने उन्हें भी आमंत्रित किया था और उनका ऐसा मत है कि मेरा यात्रा व्याई शायद आपकी ओर से दिया गया हूँ अधिवेशन से आशा और अपेक्षा निसंदे बहुत बड़ी है और मेरी ऐसी अभिलाशा है कि इस अवसर का पूरा उपियोग मैं अखिल मानो समाज के सामानने कल्याण के लिए कर सकूँ मैंने अपने विचारों को पूरी तरह से उन वक्तव्यों में अभिव्यक्त किया है जो मैं आपके पास प्रकाशनार्थ भेज चुका हूँ उन विचारों का सारांश मैंने मेरों को भेजे गए पत्र में भी दे दिया है जिसकी प्रतिलिपी भी यहां सललगन है सन्यासी होने के नाते मेरे पास खर्च के लिए धन नहीं है ऐसी परिस्थिती में यदि सरकार ने यात्रा वय से देने से इनकार किया तो उसके लिए मुझे आपसे प्रार्थना करनी पड़ेगी अन्यता अधिवेशन में सम्मिलित होना मेरे लिए एक सपना बन कर रह जाएगा राजनेताओं के वेभार में मेरा विश्यवास नहीं है विशेशकर भारती राजनेताओं के वेभार में डॉक्टर एस राधा कृष्णों की बात से मुझे ऐसा लगा कि सरकार ऐसे अधिवेशनों का अनुमोदर नहीं करती जिनका संगठन लोग निजी तोर पर करते हैं और इसलिए सरकार ऐसे अधिवेशन में भाग नहीं लेती मैं अंतिम निर्ने के लिए एक सप्ता तक और प्रतिक्षा करूंगा जब तक हाँ या न के रूप में मामला साफ हो जाएगा भारत में जिन लोगों से सहायता मिल सकती थी उनकी ओर से इंकार आ गया 20 अप्रेल को भक्ति सिधान स्वामी ने श्रीमान नकानों को तार भेजा चुकि आपका मुझसे गहरा प्रेम हो गया इसलिए मैं आपको लिखने का सहस कर रहा हूं कि जापान पहुंचने के लिए मेरी वित्तिय सहायता कीजिए मेरे विचार से आप दिल्ली इस्थित अपने दूतावास को तुरंत आदेश भिजवा सकते हैं कि आपकी ओर से मुझे जापान भेजने के लिए वह आवश्यक विवस्था करें आप से मिलने और कॉंग्रेस में सामिल होने की मेरी तिवर इक्षा है जिससे हम लोग आध्यात्मिक्ता के अनुश्वलन के लिए एक मजबूत संगठन बना सकें अपना कारिक्रम निश्चित करने के लिए मैं तार द्वारा आपके निर्देश की प्रतीक्षा करूँगा किन्तु श्रीमान नकानो सहायता नहीं कर सके और भक्ति विदान्त स्वामी के सारे प्रयत्न सपना बनकर रह गए जुलाई 1962 इस्वी में भक्ति विदान्त स्वामी वंशी गोपाल जी मंदर के अपने आवास को बदल कर राधा दामोदर मंदर में चले गए तीन वर्ष से वे राधा दामोदर कमरों के लिए पांच रुपे प्रतिमाश की दर से किराया और उनकी व्यापक मरमत के लिए खर्च दे रहे थे अब मुखे कमरे में बिजली और पंखा लग गया था और दिवारों पर चिकना प्लास्टर और पेंटिंग हो गई थी कमरा पंद्रफ फुट लंबा साथ फुट चोड़ा था दिवारों पर प्रास्टर हो गया था फर्ष विभिन आकार की चकोर बलूई पटियों से बना था ठीक वैसी ही पटियों से जैसी रूप गोस्वामी की समाधी के सामने जड़ी थी कमरे के सामान में एक छोटी सी नीची डेस्क थी एक कुश की बनी चटाई थी और सोने के लिए लकडी के पाए पाटियों वाली रस्यों से बुनी एक चार पाई थी कमरे से वैसा दृष नहीं दिखाई देता था जैसा कि केशी घाट से मिलता था पास पड़ोस उतना शांत नहीं था लेकिन अब अपने कमरे से बाहर जाए बिना भी वे मंदिर में झांक सकते थे और वेदी का कुछ भाग और उस पर विराजमान काले संगमर्वर के बने चार फूट उचे व्रिंदावंचेंदर नाम से विख्यास श्री कृष्न के उस श्री विग्रह का दर्शन कर सकते थे जिसकी आराधना सैकड़ो साल पुर्व कृष्न दास कविराज ने की थी मुखे कमरा दस फुट लंबे एक बरामदे द्वारा भोजनाले से जुड़ा था जिसके सामने एक आंगन था और अपने भोजनाले से वे रूप गोष्वामी की समाधी देख सकते थे इसलिए यह स्थान वंशी गोपाल जी मंदर के आवाज से अच्छा था क्योंकि अव्वे जीव गोष्वामी के मंदर में रह रहे थे जहां रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रगुनाद गोस्वामी और जीव गोस्वामी जैसे महान गोस्वामी एकत्र हो चुके थे, प्रशाद ग्रहन करते थे, भजन करते थे और कृष्ण और भगवान चैतन्य के विशे में चर्चा करते थे श्रीमत भागवत पर कारे करने के लिए यह सर्वोत्तम स्थान था रात्री में एक बजे जब कोई भी न जागता होता और चारो और शान्ती रहती तब भक्ति विदान्त स्वामी जग जाते और लिखने लग जाते चुकि वरंदावन में बिजली अकसर चली जाती थी इसलिए वे प्राया लालतेन के प्रकाश में कारे करते प्रकाश की कुछ किरने बाहर बरामदे में भी पहुँच जाती थी जबकी वे उसके प्रकाश में कमरे के अंदर काम करते रहते शांत वातावरन में जब विय लिखने के कारे में लगे रहते तो कभी-कभी पत्थर के फर्श की तरह, शुष्क, कोई मेंड़क उस पार के फर्श के दर्रे से निकल कर सामने की दिवार में बने सिमेंट की जाली में से कूद कर इस पार पहुंच जाता कभी कोई छोटा चुहा खिड़की के पीछे से दोड़ता हुआ आता और भाग कर दूसरी जंगा छिप जाता अन्य था कमरे में पूर्ण और पवित्र शान्ती थी और वहाँ छे गोस्वामियों की उपस्तिती में रहने की प्रेरना बड़ी बलवती थी खुले आंगन के उपर आकाश शाव दिखने वाले तारों से भरा होता था जब वे कारे में लीन होते उस समय नगर में यदि कहीं से कोई आवाज सुनाई देती तो वह दूरी पर भौगते हुए शायद किसी कुत्ते की आवाज होती थी चार बजे सवेरे मंदिर का पुजारी जो गर्व ग्रह के द्वार के निकट सोता था उठ जाता बिजली जलाता और एक लंबी लाटी से चमगादरों को शहतीरों से ख़देर देता था पांच बजे वह श्री विग्रहों को जगाता वेदी के सामने के किवार खोल देता और मंगल आरती आरंब कर देता वह दीप दिखाता जबकि मंदिर के कुछ निवासी भक्त एकट्टे होकर भरजन गाते और वाद्दे यंत्र बजाते थे प्राया कोई घंटा बजाने लगता था और कोई घड़ियाल बजाने में लग जाता था आंगन में कोई आवाज होती तो वह भक्तिवेदान स्वामी की आवास में तुरंद पहुंच जाती थी गंटा घड़ियाल की आवाज उनके छोटे कमले की दिवारों से टकरा कर अचानक प्रतिधोनी उत्पन न करती थी अपने बैटने के स्थान से बे वेदी की बाई और आसीन कीवल व्रंदावन चंदर को देख सकते थे कभी कभी वे अपना काम रोग देते थे और श्री विग्रहों के दर्शन और उनकी आरती देखने के लिए आंगन में आ जाते थे वेदी पर राधा और कृषनी के श्री विग्रह आसीन थे जिनकी आराधना सैकरों साल पहले जीव गोस्वामी और अन्य वैशनाव आचारे कर चुके थे दस मिनट के बाद आरती करने और जल से पूर्ण शंख बजाने के बाद पुजारी भक्तों के सिर पर शंख का पवित्र जल छड़कता था और इस तरह समारों का अंत होता था श्रीमत भागवत पर कुछ घंटे कारे करने के बाद भक्ति वैदान्त स्वामी अपने कमरे में बैठ जाते और जब करने लगते थे प्रातर काली नाकाश में हलके नीले प्रकाश के फैलने और तारों के अस्त होने के साथ वरंदावन के निवासी श्रीविग्रहों के और गोस्वामियों की समाधियों के दर्शन के लिए आने लगते वृत महिलाएं लडखराती आवाज में जै राधे कहती मंदिर में प्रवेश करती जब भक्ति वेदान्त स्वामी कमरे के किवार खोलते तो उनका कमरा प्रकाश से भर जाता था कमरे की खिड़कियां आंगन में खुलती थी लेकिन वे खिड़कियों के पेक्षा दिवार में बनी सिमेंट की जालियां अधिक लगती थी आने जाने वाले उनमें से कमरे में आसानी से नहीं देख सकते थे लेकिन उनसे प्रकाश आता था सवेरे के प्रकाश में कमरे का रूप साफ दिखाई देता था मेराबदार छट, ताजी पेंट की हुई तिवारे, मेराबदार ताक, पत्तर से जड़ा हुआ फर्श भक्ती वेदानत स्वामी का पतला सन्यास दंड, गहरी के सर्या रंग के खादी में लिप्ता हुआ कमरे के एक कोने में टिका था एक खाने में उन्होंने भक्ते सिद्दान सलसाथी का एक चितर रखा था और दूसरे में पुस्तको और पांडूलिपीो का धेर था कमरे के दो किवार बंध होने पर भी मटमैले लगते थे और पूरा कमरा बाई और कुछ जुका हुआ लगता था वह साज सज्जा हीन था लेकिन शान्त था दोनों कमरों के बीच के बरामदे में बैठे हुए भक्ति वेदान्त स्वामी प्रायह आंगन वेदी और श्रीविग्रहों की ओर देखा करते थे राधा दामोदर, व्रिंदावन चंद्र और राधा कृष्न के अन्य कई श्रीविग्रह दर्शकों की प्रतीक्षा में रहते सवेरी की वेला में श्री विक्रहों के किवार खुले रहते थे क्योंकि लगातार दर्शकों की पंक्ती से मंदिर जन संकुल तिर्थ स्थान बन जाता था वहाँ कोई अधिक देर तक नहीं रुकता था कुछ दर्शकों को कई मंदिरों में जाना होता था इसलिए वे जल्दी में होते गरीब लोग, स्थानिय वेवसाई लोग और रगिन साणिया पहने वी उनकी स्त्रियां सभी भक्त जय हो जय रादे कहते वेदी की ओर जाते श्रीवी ग्रहों का दर्शन करने के बाद वे दर्वाजे से बाहर के आंगन में पहुँँच जाते यद्धि विरंदा वन में प्राचीन वैशनव आचारियों के सम्मान में सैकड़ो, मंदिर नुमा चोटी समाधिया बनी ती भक्ति वेदानत स्वामी उनमें से केवल शीला जीव गोस्वामी, शीला भक्ति सिद्धान सरस्वती और शीला क्रिशनदास कविराज गोस्वामी जैसी मुख्य समाधियों का दर्शन करने जाते थे मंदिर के आंगन की एक अलग शेत्र में भजन कुटीर और रूप गोस्वामी की समाधी थी भक्ति वेदानत स्वामी प्राया रूप गोस्वामी की समाधी के सामने जब के लिए बैठा करते थे मंदिर से निकल कर दर्शनार्थी रूप गोस्वामी की समाधी को दंडवत करने इस बारी शेत्र में आते रहते थे अधिकतर तिर्थी आत्री से राधा दामोदर मंदिर के दर्शन का सबसे अधिक महतवण अंग मानते थे और चाहे वे किसी अन्य जंगः पूजा के लिए ना भी रुखते हों पर रूप गोस्वामी की समाधी के सामने वे जरूर रुखते थे वे दोनों हाथ जोड़कर खड़े होते थे और जैरादे कहते वे प्रणाम करते थे या माला की थैली में हाथ डाले समाधी की परिक्रमा करते हुए वे हरे कृष्ण का जब करते थे भक्ति वेदान्त स्वामी दर्शकों की सवेरी की भीर खतम हो जाने पर भी बैठे रहते और जब करते रहते या कभी-कभी वे पास के राधा श्याम सुंदर या राधा मदन मुहन मंदिर में चले जाते 11 बजे तक अपना भोजन बनाने के लिए वे हमेशा लोट आते थे जब वे अपना भोजन बनाते रहते और बाद में जब वे प्रशाद ग्रहन करने के लिए बैठते तब भी जाली से रूप गोस्वामी की समाधी को निहारा करते रूप गोस्वामी की उपस्थिती की अनुभूती से उन्हें अपने अध्यात्मिक गुरू के निमित अपने मिशन का सदया विस्मरन बना रहता भगवान चैतन्य के भक्त रूप गोस्वामे के अनुगामी या रूपानुक कहलाते थे रूप गोस्वामी की सिक्षाओं और द्रिष्टांत का अनुगमन किये बिना कोई राधा और कृष्णी की सच्ची भक्ती के मार्ग पर नहीं चल सकता श्रीला भक्ति सिधान सरस्वती विशेश रूप से एक पक्के रूपानुक के रूप में प्रसिद्ध थे उनके सम्मान में लिखे संस्कृत की प्रार्थराओं में कहा गया है श्री चैतन्य की अनुग्रह की साकार शक्ती श्रीला भक्ति सिधान सरस्वती के पती में अपनी विनम्र प्रार्थना निविदित करता हूं, जो श्रीला रूप गोस्वामी की परंपरा में उद्धाटित राधा कृष्ण के दामपत्य प्रेम से संपन्न भक्ति का प्रचार करते हैं, मैं आपके प्रती सादर प्रणाम करता हूं, जो भगवान चैतन्य की सिक्षाओं की साकार मुर्ती हैं, आप पतित आत्माओं के उद्धार करता हैं, आप किसी ऐसे कथन को सहन नहीं कर सकते, जो श्रीला रूप गोस्वामी द्वारा प्रतिपादित भक्ति की शि योग नहीं किया, वो राधा दामोदर मंदिर में आ गया और ये राधा दामोदर मंदिर की उनकी दिन चर्या है, जहां पर वो किसी भी कोने से कभी या तोने विग्रह के दर्शन होते हैं, कभी रूप गोस्वामी जी की समाधी के दर्शन होते हैं, और उन दर्शन मातर से उनकी अपने गुरु के आचारे की इक्षा पूर्ती की जो उनकी दर्टा है वो और बल्वती होती जाती है बकति वेधान्त स्वामी के आध्यात्मी गुरु और गुरु शिष्य परम्प्रा में उनके पुर्व के आध्यात्मी गुरु कृष्य भावनाम्रित आंदोलन का प्रसार सारे संसार में देखना चाहते थे और रूप गोस्वामी की समाधी के सामने प्रेणा के लिए बैठते हुए भक्ति वेदान्त स्वामी प्रते दिन अपने आध्यात्मिक पुर्व गामियों से मार्ग दर्शन के लिए प्रार्थना करते थे जो प्रेमपुर्ण आदेश उनसे प्राप्त होते थे उन्हें वे निश्चित आदेश मानते थे और उससे उन्हें सरकार प्रशाशक या अन्ने कोई विचलित नहीं कर सकता था रूप गोस्वामी चाहते थे कि वे पश्चिमी जगत में जाएं शिला भक्ति सिद्धान सरसोती चाहते थे कि वे पश्चिमी जगत में जाएं कृष्ण ने ऐसा संयोग घटित किया था कि वे राधा दामोदर मंदिर में आये और उनके आशिरवाद प्राप्त करें राधा दामोदर मंदिर में उन्हें ऐसा लगा कि उनका प्रवेश ऐसे शाश्वत निवास में हुआ है जिसे भगवान के केवल सच्चे भक्त ही जानते हैं तो भी यद्धिपी वे उन्हें अपनी लीला भूमी में अपने साथ संबंदित होने का अफशर दे रहे थे लेकिन उनका आदेश था कि वे राधा दामोदर और वरंदावन को छोड़ कर पश्चिम को जाएं और विस्मरन शील संसार को आचारियों का संदेश सुनाएं जून में असहनी गर्मी पढ़ने लगी और दोपहर के बाद काम करना असंभव हो गया घोर गर्मी के समय भक्तिविदान्त स्वामी दर्वाजे और खिड़कियां बंद कर देते और छट पर लगा पंखा चला देते संदेय के समय गर्मी कम हो जाती, मंदिर में दर्शनार्थियों की भीर लग जाती और आंगन में सायंकालिन कीरतन आरंभ हो जाता अपने बराम्दे में बैठे भक्ति विदांत स्वामी कभी दर्शनार्थियों से बाते करते, कभी दर्शनार्थि उनके दर्वाजे के पास आ जाते और टाइप राइटर पर काम करते वे उन्हें देखते व्रिंदावन में उनकी प्रसिद्धी एक विद्वान और श्रेष्ट भक्त के रूप में थी लेकिन वे यथा संभव सबसे अलग बने रहे विशेश कर 1962 इश्वी की गर्मी में और श्रीमत भागवत पर कारे करते रहे उनके व्रिंदावन आने का यही वास्तेवे एक उद्देश था कि वे पश्य में वितरित करने के लिए पुस्तके तयार कर सके य treating पे उनके पास इतने साधन नहीं थे कि वे जापान तक की भी यात्रा कर सके और पुस्तके छाप सके, किन्तु जिन उत्देशियों को सामने रखकर वे अपना कारे कर रहे थे, वे यही थे वे व्रंदावन इसलिए नहीं आये थे, कि मृत्ती को प्राप्त करके इश्वर तक पहुँचे प्रत्युत्वे इसलिए आये थे, कि व्रंदावन उनके जीवन के मुख्यकारे को संपादित करने हे तू, आध्यात्मिक बलप्राप्त करने के लिए आदर्श स्थान था अपने भविश्य के मिशन के ठीक रूप के बारे में भक्तिवेदान स्वामी को पता नहीं था लेकिन वे यह जरूर जानते थे कि उन्हें पाश्यात्य जगत की अंग्रेजी भाशी जनता में श्रीमत भागवत का प्रचार करने के लिए अपने को तैयार करना है उन्हें अपने गुरुओं के लिए सब प्रकार से पूर्ण उपकरन बनना था और यदि उनकी इक्षा हुई तो वे उन्हें वहाँ भेजेंगे इस प्रकार से आविशक्ता की है महतुपुण घड़ी दो सत्रों में हमने इस पूरे प्रकरन को सुना पढ़ा और समझने का प्रयास किया शिले प्रभुपाद 1961-62 का वर्ष चल रहा है और अगले चार से पांच वर्ष जिस प्रकार से उन्होंने अपने लिए कारिक्रम बना रखे थे अपनी योजना की अंतरगत की वो बागवतम को पूरा लिख कर तैयार कर लेंगे अपने आपको पश्चिम की यात्रा के अभी भी अनिश्चित था पर योजनाओं के रूप में क्रियानवेन करने के लिए उनके पास बहुत विचार थे और बहुत सारे कारे थे तो इस प्रकार आविशक्ता की महतुपुन घड़ी यह अध्या यहां पर समापत होता है अगले सत्र में हम सभी प्रकरन 11 को सुनने और समझने का प्रयास करेंगे श्रील प्रभुपाद कीचे श्रील गुरुदेव कीचे अनन्त कोटी वैश्नो व्रिंद कीचे हरी कृष्णा